इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं Gandak River के ऊपर। पिछले लेक्चर में हम लोग अच्छी तरह से बात कर चुके हैं कि घाघरा रिवर कहाँ से फ्लो करती है, उसका क्या-क्या ट्रिब्यूटरीज है, क्या-क्या कौन-कौन सा सहायक नदी है और उसका टोटल कंसेप्ट हम लोग देख चुके हैं। इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे Gandak River. इसमें हम लोग समझेंगे Gandak River निकलती कहाँ से है और जा कर के ये गिरती कहाँ पे है और कितने स्टेट से पास करती है और कितने कंट्री से पास करती है और ओरिजिन इसका कहाँ है। ओवरव्यू हम लोग इसका टोटल कंसेप्ट समझने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। मैं हूं k kashyap और प्यारा चैनल आपका I Q Kashyap competitive. देखिएगा, पहला चीज़ यहाँ पे समझिएगा, एक गंडक, गंडक को हम लोग दूसरे नाम से एक और जानते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं नारायणी। ठीक है, नारायणी कहाँ पे बोलते हैं? तो नारायणी बोलते हैं इसको नेपाल में। इसी Gandak River को हम लोग नेपाल में नारायणी रिवर बोलते हैं। ठीक है, अगर हम लोग बात करें कि एक नर, ये जो नारायणी रिवर है या फिर Gandak River है वो कितने देश से पास करते हैं, तो देखिएगा कंट्री जो है नेपाल और इंडिया से पास करती है। तो पहला क्वेश्चन यही बन सकता है कि ये Gandak River कितने देश से पास करते हैं, तो दो देश है, एक इंडिया और दूसरा नेपाल के साथ में नेपाल से पास करती है। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि भाई इस Gandak River को नेपाल में क्या कहते हैं, तो नारायणी रिवर बोलते हैं। और ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट में, तो याद रखिएगा चितवन डिस्ट्रिक्ट है। चितवन डिस्ट्रिक्ट एक फेमस इसलिए भी है कि चितवन नेशनल पार्क के लिए भी फेमस है, चितवन नेशनल पार्क जो कि नेपाल में ही है। ठीक है, तो इसके लिए आपको याद रखना है। और दूसरा, एक Gandak River के ऊपर भी एक और नेशनल पार्क, इसके बैंक पे एक और नेशनल पार्क है जिसको हम वाल्मीकि नेशनल पार्क बोलते हैं, जो बिहार वेस्ट चंपारण में है, हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं। अगर हम लोग बात करें कि ये क्या करती है, ये जा करके ऐसे फ्लो करके गंगा में ज्वाइन करते हैं, निकलती है कहीं से, ठीक है, नेपाल से कहीं से, क्या नेपाल से निकलती है, नेपाल से निकल करके ये जा करके गंगा में मिल जाते हैं। इसका मतलब है कि ये जो Gandak River है गंगा का सहायक नदी है, ये ट्रिब्यूटरीज ऑफ गंगा है। इतना बात हम लोग को समझ में आना चाहिए। टोटल लेंथ कितना है, तो 814 किलोमीटर, 814 किलोमीटर इसका टोटल लेंथ है। अब समझिएगा ये 814 किलोमीटर है जिसमें एक पूरा बताया गया नेपाल और इंडिया में टोटल फ्लो करती है, जाके गंगा में मिलती है वहाँ तक, जहाँ से निकलती है और जहाँ पे मिल जाती है वहाँ के बीच का टोटल लेंथ है 18। ओवरऑल मैं बोलना चाह रहा हूँ कि total length of Gandak river is 814 kilometre. तो इतना आपको लेंथ याद रखना है। ये join the Ganga near the Patna, Patna के नियर कहाँ से, एट the Sonpur, Sonpur के पास में ये क्या करती है, गंगा से मिल जाती है। तो याद रखना है ये गंगा में कहाँ से मिलती है, तो सोनपुर के पास में, नियर the Patna, Patna के पास में ही सोनपुर पड़ता है, तो उसी के पास में ये गंगा, गंडक गंगा से मिल जाती है।
अब हम लोग को याद रखना है कि बिहार के कितने डिस्ट्रिक्ट से ये नदी फ्लो करती है, ये Gandak River, रिवर जो है फ्लो करती है। तो पहला याद रखिएगा, ये तो अपने नेपाल से अपने इंडिया में जो इंटर करती है वो फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट है वेस्ट चंपारण, तो वेस्ट चंपारण में इंटर करती है। उसके बाद ईस्ट चंपारण, फिर मुजफ्फरपुर, फिर गोपालगंज, सिवान और सारण, और फिर लास्ट में वैशाली, और वैशाली से होते हुए सोनपुर के पास में जाकर के गंडक में मिल जाती है। तो याद रखिएगा वेस्ट चंपारण, ईस्ट चंपारण, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, सिवान, सारण और वैशाली से होते हुए फ्लो करती है कौन सा, Gandak River. इसके बाद यहाँ पे मैं कुछ मैप बनाया हूँ जहाँ से मैं दिखाने का प्रयास किया हूँ कि निकलती कहाँ से है और फ्लो करते करते कहाँ से जाती है। ये देखिएगा, एक पॉइंट बनाया हूँ जहाँ से निकलती है, इसको हम लोग बोलते हैं ओरिजिन। ये क्या है, origin ऑफ कौन सा, Gandak River. इसको बोलते हैं नोबिन हिमान ग्लेशियर। हुमिन हिमान ग्लेशियर जो है ये नेपाल में पड़ता है, ठीक है। ये बड़ा सा ग्लेशियर नहीं, स्मॉलेस्ट ग्लेशियर है, जहाँ से ये क्या करती है, ये नदी निकलती है। और ये ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है किस चीज़ से, तो याद रखिएगा पानी जब रैनी सीजन होता है उस समय ज़्यादा इसमें फ्लो ऑफ वाटर होता है। तो यानी ग्लेशियर भी है, ग्लेशियर से कौन सा ग्लेशियर याद करना, origin of the Gandak पूछेगा तो आपको नोबिन हिमाल ग्लेशियर याद रखना है जो कि नेपाल में है। ये क्या करती है, यहाँ पे मैं लिखा हूँ कि ये गंगा रिवर में बनाया हूँ, गंगा रिवर, और ये आकर गंगा रिवर में ज्वाइन करते हैं कहाँ पे, पटना नियर द सोनपुर, सोनपुर के बगल में क्या करती है, ये ज्वाइन करते हैं। इसी को नेपाल में हम लोग नारायणी बोलते हैं जो चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। इंडिया में इसको हम लोग क्या बोलते हैं, गंडक बोलते हैं। इंडिया में क्या बोलते हैं, गंडक बोलते हैं। और ये कितने कंट्री से पास करते हैं, तो इंडिया और नेपाल से पास करते हैं, दो कंट्री से पास करते हैं। तो क्वेश्चन क्या बन गया, टोटल लेंथ कितना है, तो 814 किलोमीटर। कितने डिस्ट्रिक्ट से पास करती है, तो 1 2 3 4 5 6 7, 7 डिस्ट्रिक्ट से पास करती है। अगर पूछा जाए कि इसके ऊपर नेशनल पार्क कितने हैं, इसके बैंक पे मतलब इसके किनारे पे कितने नेशनल पार्क है जो इम्पोर्टेंट है, तो दो नेशनल पार्क है। तो चित-, चितवन नेशनल पार्क जो कि कहाँ पे है, नेपाल में है, और वाल्मीकि नेशनल पार्क जो कि बिहार में, बोले तो वेस्ट चंपारण में है। इसके बाद इसी एक बैंक पे जो फेमस सबसे इम्पोर्टेंट सिटीज़ है उसको याद रखना है, तो वाल्मीकि नगर, हाजीपुर, सोनपुर और बगहा जो है इसके बैंक पे ही है। ये जो, जो भी कह सकते हैं सिटी जो है ये गंगा, Gandak River के ऊपर ही क्या करते हैं, ये स-, है, ये शहर बसी हुई है। इसके बाद में ये कहाँ पे जाकर माउथ मतलब कहाँ पे मिल जाती है, तो गंगा में जाकर के मिल जाती है, कहाँ पे, तो सोनपुर में। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, कितने देश से बन सकता है, कितने देश से निकला, ये सारी कहानी हम लोग सीख लिए। इसके बाद हम लोग, आ, लेकर के आए बागमती रिवर, क्योंकि इसी के जस्ट बाद वाला जो है बागमती रिवर, तो बागमती रिवर को हम लोग अच्छी तरह से समझने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक एंजॉय करें और पढ़ाई करें।